ये आकाशवाणी Hyderabad है। अब आप Ayaz Ahmed से इलाकाई ख़बरें सुनिए। सबसे पहले अहम ख़बरें। Telangana हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस राघवेंद्र सिंह चौहान और जस्टिस बी विजय सेन रेड्डी पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने रियासती हुकूमत को दिवाली त्यौहार के लिए पटाखों पर पाबंदी लगाने की हिदायत दी है। मरकज़ी वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमन ने मुल्क की मईशत को तक़वियत देने के लिए बारह राहती इक़दामात का ऐलान किया है। मुल्क में कोविड नाइन्टीन से सेहतियाब होने वालों की शरह बयानवे आशारिया आठ नौ फ़ीसद हुई है। आज पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे मनाया जा रहा है। अब ख़बरों की तफसील। Telangana हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस राघवेंद्र सिंह चौहान और जस्टिस बी विजयसेन रेड्डी पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने रियासती हुकूमत को आने वाले दिवाली त्यौहार के लिए पटाखों पर पाबंदी लगाने की हिदायत दी है। अदालत ने अपने अहकाम में हुकूमत से कहा कि वो पटाखों की दुकानों को बंद करने से मुतालिक हिदायत जारी करे और खिलाफ वर्जी करने वालों के ख़िलाफ़ केस बुक करे। अदालत ने कहा कि हुकूमत मुख्तलिफ मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए पटाखों पर इम्तिना से मुतालिक आवाम में शऊर बेदार करे। एक एडवोकेट इंदिरा प्रकाश की अर्जी पर अदालत ने ये अहकामात जारी किए। दो रुकनी बेंच ने तबसरा किया कि राजस्थान और दीगर रियासतों ने दिवाली त्यौहार के लिए पटाखों पर पाबंदी लगाई है। अदालत ने इस सिलसिले में हुकूमत की जानिब से किए गए इक़दामात की रिपोर्ट उन्नीस नवंबर को दाखिल करने की हिदायत दी और केस की कार्रवाई को मुलतवी कर दिया। मरकज़ी वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमन ने मुल्क की मईशत को तक़वियत देने के लिए बारह राहती इक़दामात का ऐलान किया है। मरकज़ी वज़ीर ख़जाना ने आज कहा कि मुल्क की मईशत मुस्तहकम हो रही है और मईशत के अहम अनासर मुस्बत राह पर गामज़न हैं। नई दिल्ली में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर ख़जाना ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत के तीसरे मरहले के तहत ऐलान करदा इक़दामात रोज़गार, ज़राअत, इंफ्रास्ट्रक्चर, मैन्युफैक्चरिंग, हाउसिंग और कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की तैयारी व रिसर्च में मुआविन साबित होंगे। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि मरकज़ी हुकूमत की जानिब से बारह ऐलानात तकरीबन दो लाख पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए पर मुश्तमिल है। निर्मला सीतारमन ने कहा कि हिंदुस्तान ने कोविड वबा से मुअस्सर तरीके से निपटा है और अब एक्टिव केसेस और शरह अमवात में कमी देखी जा रही है। पी एम आई इंडेक्स, तवानाई खपत, जी एस टी की वसूली, बैंक क्रेडिट और एफ पी आई सरमायाकारी में इजाफे से पता चलता है कि मुल्क की मईशत में सुधार आ रहा है। वज़ीर ख़जाना ने मज़ीद कहा कि किसानों के लिए उठाए गए इक़दामात के मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं।
मुल्क में कोविड नाइन्टीन से सेहतयाब होने वालों की शरह में मजीद बेहतरी आई है और ये शरह बयानवे आशारिया आठ नौ फीसद है। पिछले 24 घंटों में बावन हज़ार से ज़्यादा कोरोना मरीज शिफायाब हुए हैं। मरकज़ी वज़ारत सेहत के मुताबिक मजमूई तौर पर अस्सी लाख छियासठ हज़ार से ज़्यादा मरीज ठीक हो चुके हैं। जुमला मुस्बत मामलों में से सिर्फ पाँच आशारिया छः तीन फीसद ही एक्टिव केसेस हैं। मुल्क में फ़िलहाल एक्टिव केसेस की तादाद चार लाख नवासी हज़ार है। गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान सैंतालीस हज़ार नौ सौ पाँच अफराद इस वबा से मुतासिर हुए हैं। इसी के साथ ही मुस्बत केसों की मजमूई तादाद छियासी लाख से तजावुज़ कर गई है। वज़ारत सेहत ने बताया कि मुअस्सर हिकमत अमली अपनाने से सेहतयाबी की शरह बेहतर हुई है, जबकि अमवात की शरह काफ़ी कम है। पिछले चौबीस घंटों में मज़ीद पाँच सौ पचास अमवात हुई हैं और अब तक एक लाख अट्ठाईस हज़ार एक सौ इक्कीस अफराद इस वबा की वजह से फौत हुए हैं। Telangana में गुज़िश्ता चौबीस घंटों में कोविड के एक हज़ार पंद्रह ताज़ा मामले सामने आए हैं। रियासत में कोरोना के मजमूई केसेस की तादाद बढ़कर दो लाख चौवन हज़ार छः सौ छियासठ हो गई है। रियासती महकमे सेहत की जानिब से जारी करदा बुलेटिन के मुताबिक कोविड और उसकी पेचीदगियों की वजह से मज़ीद तीन लोगों की मौत से मजमूई तौर पर इस वबा से मरने वालों की तादाद एक हज़ार तीन सौ तिरानवे हो गई है। Hyderabad में कोरोना के एक सौ बहत्तर नए मामले सामने आए। आंध्र प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोविड के एक हज़ार आठ सौ छियासी नए मामले सामने आए। इसी मुद्दत के दौरान दो हज़ार एक सौ इक्यावन मरीज सेहतयाब हुए हैं और उन्हें मुख्तलिफ दवाखानों से डिस्चार्ज कर दिया गया है। आकाश ये खबरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी Hyderabad से नशर की जा रही हैं।
अनलॉक का मतलब लापरवाही नहीं है, इसका मकसद हमें आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ना है। अनलॉक में तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें।
मरकज़ी ममलिकती वज़ीर दाखिला किशन रेड्डी ने आज रंगारेड्डी ज़िले में चिन्ना जी आर स्वामी के आश्रम में धनवंतरी जयंती के मौके पर मुनक़िदा कौमी यौम आयुर्वेदा तकरीब में शिरकत की। आर एस एस की आरोग्य भारती और विश्व आयुर्वेदा परिषद ने इस तकरीब का इनेकाद किया था। इस मौके पर किशन रेड्डी ने डॉक्टर राजेश्वर राव की ज़ियाबतीस पर लिखी किताब का रस्म इजरा किया। Telangana के वज़ीर सेहत इटला राजेंद्र भी इस मौके पर मौजूद थे। मरकज़ी ममलिकती वज़ीर दाखिला किशन रेड्डी ने Telangana हुकूमत पर जोर दिया कि धान की अच्छी किस्म की काश्त पर वो किसानों को बोनस अदा करे, क्योंकि हुकूमत ने ही किसानों की इसके लिए हौसला अफजाई की थी। Hyderabad में F C I, C C I और दीगर ज़रूरी व मार्केटिंग महकमों के आला अफसरों के साथ एक जायज़ा इजलास मुनक़िद करने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किशन रेड्डी ने कहा कि तमाम रियासतों की सूरत हाल पर गौर करने के बाद मरकज़ी हुकूमत अक़ल तरीन इमदादी कीमत का तअय्युन करेगी। उन्होंने कहा कि सी सी आई रियासत में दिवाली के बाद कपास की ख़रीदी के लिए तैयार है।
Telangana कांग्रेस के सदर व रुकन पार्लियामेंट उत्तम कुमार रेड्डी ने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया कि हालिया सैलाब की वजह से फसलों को हुए नुकसान पर फ़ी एकड़ अराजी पर बीस हज़ार रुपये का मुआवजा दिया जाए। उत्तम कुमार ने ढाई हज़ार रुपये फ़ी कुंटल के हिसाब से धान खरीदने का भी हुकूमत से मुतालबा किया। कांग्रेस के रियासती सदर ने आज इस ज़िमन में नलगोंडा ज़िला कलेक्टर प्रशांत पाटिल को एक याददाश्त पेश की। Telangana के वज़ीर जंगलात ए इंदिरा करण रेड्डी ने कोमरम भीम आसिफाबाद ज़िले के डगिडा गांव के करीब तेंदुए के हमले में हलाक होने वाले कबायली नौजवान एस विघ्नेश के अहल खाना को पाँच लाख रुपए एक्स ग्रेशिया देने का ऐलान किया। रियासती वज़ीर ने इस वाक़े को अफसोसनाक करार दिया और गमज़दा अरकान ख़ानदान को पुरसा दिया। इंदिरा करण रेड्डी ने आज मेडचल मलकाजगिरी ज़िले में डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट प्रोटेक्शन कॉम्प्लेक्स के इफ्तिताह के बाद ये बात कही। इसी दौरान महकमे जंगलात ने डगिडा गांव में तेंदुए को पकड़ने के लिए जाल बिछाया है। इस सिलसिले में चार मकामात पर पिंजरे रखे गए। साथ ही महकमे ने इलाके में फॉरेस्ट पोस्ट कायम किया है। पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे आज मनाया जा रहा है। साल उन्नीस सौ सैंतालीस में All India Radio के दिल्ली में वाक़ स्टूडियो में महात्मा गांधी के दौरे की याद में हर साल ये दिन मनाया जाता है। बाबा कौम ने तकसीम हिंद के बाद हरियाणा के कुरुक्षेत्र में आर्जी तौर पर मुकीम बेघर अफराद से खिताब किया था। इस ज़िमन में All India Radio नई दिल्ली दफ्तर के अहाते में हर साल खुसूसी प्रोग्राम मुनक़िद किया जाता है। Telangana के वज़ीर बल्दी नज़्म व नस्क व शहरी तरक्की के तारक रामा राव ने कहा कि म्यूनसिपल सॉलिड वेस्ट को जमा करने, उसकी नकल हमल और इसे ठिकाने लगाने के मामले में Hyderabad मुल्क में सबसे एडवांस है और किसी मेट्रो शहर में भी इस तरह की सहूलियात दस्तयाब नहीं हैं। रियासती वज़ीर ने आज Hyderabad के संजीवैया पार्क में कचरा जमा करने के पचपन जदीद कम्पैक्टर्स को हरी झंडी दिखाई और असरी ट्रांसफ़र स्टेशन का भी आगाज़ किया। आखिर में बुलेटिन की ख़ास खबरें एक मरतबा फिर सुन लीजिए। Telangana हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस राघवेंद्र सिंह चौहान और जस्टिस बी विजय सेन रेड्डी पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने रियासती हुकूमत को दिवाली त्यौहार के लिए पटाखों पर पाबंदी लगाने की हिदायत दी है। मरकज़ी वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमन ने मुल्क की मईशत को तक़वियत देने के लिए बारह राहती इक़दामात का ऐलान किया है। मुल्क में कोविड नाइन्टीन से सेहतयाब होने वालों की शरह बयानवे आशारिया आठ नौ फ़ीसद हुई है। और आज पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे मनाया जा रहा है। आकाशवाणी Hyderabad से इलाक़ाई ख़बरें ख़त्म हुई।